हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे एक और PCDA की तरफ से, PCDA की वेबसाइट पे pensioners के लिए जो है, pensioners की जो पेंशन है उसको लेकर जो है PCDA ने एक और नया आर्डर जारी किया है और pensioners की सुविधा के लिए इसमें तरह तरह के पॉइंट्स हैं, जिसमें कि revision of pension हो गया, नया ppo जो है उससे रिलेटेड sparsh माइग्रेशन को लेकर एक, दोस्तों जो जितने भी pensioners की पेंशन से रिलेटेड जो भी समस्या है उसको लेकर अभी PCDA ने जो है एक नया अपने वेबसाइट पे नोटिफिकेशन जारी किया है, इसको आप ज़रूर देखें और इसमें सभी pensioners की जो समस्या है उसका समाधान करने की बात की गई है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं एक, आ, PCDA की वेबसाइट पे ही है 3 नवंबर 2022 का एप्रिसिएशन और जो फंक्शनिंग ऑफ sparsh है उसको लेकर। और this league on behalf of 10,000 ex-servicemen and widows of this district would like to thank you for taking the possible efforts to overcome ambiguity related to Sparsh. जो sparsh में ambiguity से रिलेटेड इश्यूज था उसके ऊपर है। We feel honored to of you to get involved our valuable staff. और अभी जो फीडबैक सेशन हुआ था उसमें कई pensioners ने पार्टिसिपेट किया और उन्होंने अपना फीडबैक दिया। और it was ruled over that all pension disbursing agencies would collect the manual life certificate. However, they were also requested to continue with identification facilities to the migrated pensioners. All the pensioners who have got the message of migration of the account into Sparsh and got user ID and password have been suggested to deposit. दोस्तों, लाइफ सर्टिफिकेट जिनके पास यूज़र नेम पासवर्ड है वो डायरेक्टली ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके साथ साथ जो है आप डायरेक्टली बैंक में जाके भी कर सकते हैं और आधार कार्ड वेरिफिकेशन से भी कर सकते हैं। दोस्तों, एक साथ जैसी कोई नई चीज़ फंक्शनिंग होती है उसका फीडबैक सेशन होना ज़रूरी है कि कितना यूज़र्स को, जितना pensioners को जो है इसका बेनिफिट मिल रहा है, क्या-क्या समस्या आ रही है उसको देखकर। तो अभी दोस्तों इसके ऊपर फीडबैक सेशन हुआ था, उसमें जो है मेन प्रॉब्लम जो थी लाइफ सर्टिफिकेट की थी, जिसका कि समाधान किया जा रहा है। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.